तो गाइज़ आज मैं आपको बताऊंगी जब भी हम EYEMAKEUP करते हैं तो हम कलर किस तरीके से पिक करते हैं। तो you know, uh, सबसे पहले देखिए जो आपको ये चीज़ है, ये this is your brow bone, तो ये हमेशा हाईलाइट होता है, ये आपका हमेशा ही हाईलाइट होगा। उसके बाद जो ये ब्रो बोन आपकी होती है और ये जो आपकी क्रीज लाइन होती है, you know this is your crease line, मैंने आपको बताया है लास्ट वीडियो में, अगर आपको नहीं पता है तो आप, अ, मेरी लास्ट वीडियो चेक कर सकते हैं। This is your crease line. तो जो ब्रो बोन और जो एक क्रीज लाइन के जो बीच का हिस्सा होता है ना, यहाँ ये होता है आपका ट्रांजिशन, यहाँ आपका ट्रांजिशन कलर जाता है। एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जब भी आप EYEMAKEUP करेंगे आप हमेशा लाइट टू डार्क की तरफ जाएंगे, you know light colour से फिर डार्क की तरफ जाएंगे, पहले लाइट फिर थोड़ा उससे डार्क, फिर सबसे ज़्यादा डार्क, ऐसे मतलब लाइट टू डार्क की तरफ जाएंगे। तो दिस यहाँ हमेशा ट्रांजिशन कलर लगता है। ट्रांस ये जो आपका ट्रांजिशन होता है यहाँ पे आपका हमेशा लाइट कलर लगेगा। फिर जो ये क्रीज, जो आपकी लाइन दिख रही है आपको यहाँ, इस कलर से जो भी यहाँ कलर लोगे इससे थोड़ा डार्क यहाँ लगता है इस लाइन पे, ठीक है। और इस जो एक क्रीज कल, क्रीज होती है इस पे जब जो भी कलर लगाते हैं उससे डार्क यहाँ लगता है यहाँ। तो इस चीज़ को आप हमेशा याद रखिएगा कि लाइट, फिर उससे थोड़ा इस लाइन पे, उससे थोड़ा डार्क कलर, फिर सबसे नीचे सबसे ज़्यादा डार्क कलर। तो मैं आपको एक पैलेट से बताती हूँ, अब आप नेक्स्ट मेरी पैलेट, अब मैं आपको पैलेट यूज़ करके बताती हूँ। तो गाइज़ मेरे पास ये वाली पैलेट है प्रीटी ऑल सेट टू, इसमें से मैं आपको पिक करके बताती हूँ कि ट्रांजिशन पे कौन सा कलर जाता है, क्रीज पे कौन सा कलर जाता है, और फिर आउटर इनर ये जो हमारे EYEMAKEUP पे कैसे हम कलर को पिक करते हैं। अगर मैं आपको इसमें से पूछूं कि सबसे, जैसे अब मैं, अगर मुझे बाय चांस ब्राउन कलर के, ब्राउन कलर करना है अपने, तो इसमें सबसे लाइट ब्राउन कौन सा है, आप ये देखेंगे कि ये ब्राउन की शेड है, this one, ठीक है, ये आपकी ब्राउन की शेड है। जैसे ये, ये देखो सबसे light brown, this is your light brown, फिर उससे थोड़ा डार्क, फिर सबसे ज़्यादा डार्क, ये तो है ही बहुत ज़्यादा डार्क। तो ये जो है आपकी ये, ये और ये। तो सबसे पहले देखिए जब आपकी जो ये ट्रांजिशन वाला है जो मैंने बताया आपका ब्रोबोन और क्रीज के जो बीच का एरिया है, this is your transition. तो ट्रांजिशन पे मैंने बताया लाइट टू डार्क की तरफ जाओगे तो दिस इज़ योर लाइट, यहाँ पे आपका लाइट कलर लगेगा दिस वन, ठीक है, ये आपका जो लाइट कलर है ये ट्रांजिशन पे लगेगा। फिर जो आपकी क्रीज है, क्रीज पे आपका ये कलर लगेगा, क्योंकि ये जो है ये देखो ये लाइट है और इससे इस वाले कलर से ये थोड़ा डार्क है, तो ये आप पे क्रीज पे लगेगा, यानी कि क्रीज क्या होती है, ये जो लाइन, ठीक है। आफ्टर that जो ये वाला पार्ट है इस पे आपका सबसे ज़्यादा डार्क लगेगा दिस वन, तो अब आपको समझ आया कि लाइट टू डार्क की तरफ जाते हैं। और एक पैलेट में कई बार क्या होता है, लोगों को पता नहीं लगता है कि कौन सा कलर कहाँ है, तो ये याद रखना कि हमेशा कलर के आसपास ही होते हैं। जैसे वो लाइट ब्राउन है, फिर उससे ब्राउन है, फिर डार्क ब्राउन है, यू नो आ ये हमेशा पास में ही मिलेंगे, ठीक है। ऐसे नहीं कि लाइट ब्राउन यहाँ है, डार्क ब्राउन यहाँ है, या नहीं, ये जो इनके सबसे क्लोज वाला जो कलर होता है ना, वही ट्रांजिशन या क्रीज या आउटर इनर पे लगता है। तो this is your transition colour, this is your crease and this is जो भी आप नीचे आउटर पे डाल सकते हैं। तो आई होप सो आपको समझ आ गया होगा। ये आप ट्राई करके देखिएगा। और ये जो पैलेट है ना, ये सच में बहुत अच्छी पैलेट है, बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड पैलेट है। तो अगर आपको अगर इस चीज़ में कंफ्यूजिंग कंफ्यूजन है, अगर आपको इस चीज़ में कंफ्यूजन है कि ट्रांजिशन क्या होता है, क्रीज़ क्या होता है, फिर उसके लिए आप मेरी लास्ट वीडियो देख सकते हैं, आपको बहुत अच्छा से क्लियर हो जाएगा। तो आई होप सो आपको समझ आ गया होगा कि हम कलर कैसे पिक करते हैं। हमेशा लाइट टू डार्क की तरफ चाहिए, you know always go light to dark. सबसे पहले लाइट कलर, फिर उससे ज़्यादा थोड़ा डार्क, फिर सबसे ज़्यादा डार्क। ओके, समझ।